श्री राम चरणानुरागी ACHARYA RAJ MISHRA जी से धर्म, संस्कृति और एस्ट्रोलॉजी से संबंधित जानकारी के लिए हमारे YouTube channel मानस ज्योतिष ज्ञान को अभी सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को क्लिक करें।
जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel मानस ज्योतिष ज्ञान में। मैं हूं आपके साथ ACHARYA RAJ MISHRA, लेकर के हाजिर हूं दिसंबर 2020 के लिए rashifal किस प्रकार रहने वाला है tula rashi के लिए, खास करके 2020 दिसंबर। हम आज इस पर चर्चा करने वाले हैं। बहुत सुंदर चर्चा है ये और इससे आपको बहुत लाभ प्राप्त हो सकता है। कैसे आप इस उतरते हुए माह को, उतरते हुए वर्ष को जो है वो सुंदर बना पाएं। अगर अंत में भला हो तो सब भला, ऐसा कहा जाता है, ज्योतिष शास्त्र में भी नियम है। दिसंबर में शुक्र का संचार, पूर्वार्ध में शुक्र का संचार रहेगा। दैनिक कार्यों में प्रगति होगी, यानी जो कार्य अभी आप कर रहे हैं उस कार्य में आपको अच्छा खासा लाभ प्राप्त होने वाला है। शुक्र के संचार से आपकी परिस्थितियां निश्चित रूप से बहुत अच्छी होने वाली हैं और निर्वाह योग आपके आय के साधन बनते रहेंगे। एक चीज खास करके ध्यान रखने की आवश्यकता है, एक तो इस माह आलस्य आपको बहुत नुकसान देने वाला है। शास्त्र कहता है आलस्य कुतो विद्या, अविदस्य कुतो धनम, अधनस्य कुतो मित्रम, अमित्रस्य कुतो सुखम। आलस्य आपको बहुत नुकसान पहुंचा सकता है, तो किसी भी काम को कल पर ना टालें, ये ध्यान रखें। आय के साधन बनते रहेंगे, दैनिक कार्य जो कर रहे हैं उसमें आपको लाभ प्राप्त होगा, लेकिन अगर आलस्य करेंगे तो आपको नुकसान का भी सामना निश्चित रूप से करना पड़ेगा। एक और चीज़ कहना चाहूँगा, खैर मैं बहुत छोटी rashifal करने का प्रयास करता हूँ, मेरा बहुत बड़ा करने का नहीं रहता विचार, लेकिन कुछ ज़रूरी ज़रूरी जानकारियाँ देने का मन करता है। इस महीने ना आपके मन में भटकाव आएगा, शादीशुदा लाइफ में ना प्रॉब्लम आ जाएगी। इससे आपका मन किसी और की तरफ भटकेगा और वो भटकाव आपके पूरे जीवन को उथल पुथल तहस नहस कर सकती है। इस कारण से प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि थोड़ा सा ध्यान रखें, अपने आप पर कंट्रोल रखें। कई बार हमारी छोटी छोटी गलतियां हमारे लिए बहुत नुकसान दे जाती हैं और उसके साथ चीज़ें हैं, कुछ लोग षड्यंत्र कर रहे हैं आपके खिलाफ, तो आपके द्वारा कई बार फ़ोन पे बोली हुई बातें, कुछ चीज़ें बहुत खतरनाक हो जाती हैं। तो इस माह जब भी किसी से बात करें तो थोड़ा सावधानी पूर्वक बात करें ताकि आपको दिक्कतों का सामना ना करना पड़े, ये विशेष ध्यान रखिएगा। शनि की ढैया आपके ऊपर चल रही है। शनि की ढैया चलने के कारण जो उत्तरार्ध, जो मास का अंत है, वो आपके लिए थोड़ा सा नुकसानदायक हो सकता है। क्या उपाय किया जाना चाहिए? काले वस्त्र आपको बिल्कुल भी नहीं पहनने चाहिए। काले वस्त्र पहनेंगे तो आपके लिए नुकसानदायक होगा। शनिवार को सरसों के तेल में चेहरा देखकर तेल दान करना है। अब ये चाहे आप पहले शनिवार को कर सकते हैं या अंतिम शनिवार को कर सकते हैं या फिर आप हर शनिवार को कर पाएँ तो वो भी आप कर सकते हैं, आपके लिए फायदेमंद होगा।
श्री रामचरितमानस बालकांड में दोहा नंबर सत्रह है, प्रणवो पवन कुमार खलवन पावक ज्ञान घन जासु हृदय आगार बसहि राम सरचापधर। श्रद्धापूर्वक इस दोहे का भी आप रोज पाठ करेंगे तो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। परमात्मा आपके समय को अच्छा रखें, आपके दिन को बेहतर रखें। कोई और इन्फॉर्मेशन आपको प्राप्त करनी है अपने पर्सनल बारे में तो आप निश्चिंत होकर के जब चाहें मुझे फ़ोन कर सकते हैं, मैं आपसे ज़रूर बात करूंगा। आपकी समस्या का समाधान हो इसका मेरा प्रयास रहेगा। जय श्री राम।
श्री राम चरणानुरागी ACHARYA RAJ MISHRA जी से धर्म, संस्कृति और एस्ट्रोलॉजी से संबंधित जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल मानस ज्योतिष ज्ञान को अभी सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को क्लिक करें।